So Hello Guys तो मैं आपको अपना प्रैक्टिकल जर्णल लिखा रही हूँ कि आप लोगों ने किस तरीके से बनाना है तो हम शुरू करते हैं classmetric का physics का प्रैक्टिकल जर्णल तो सबसे पहदे हमने index बनाना है तो हमारे को अपने experiments इस तरीके से लिखने हैं जो आपको दिख रहे होंगे ऐसे page number डानना है और experiments के नाम लिखने है फिर इसकी बाद हमने इस तरीके से heading डाल के experiment का और apparatus लिखके, theory लिखके और इस तरीके से शुरू कर देना है observation जो है, observation जो है वो लिखनी है formula method जो भी हैं वो सारे लिखने हैं और इस तरीके से हमने diagram बनानी है convex lens की, convex lens की ये हमने experiment बनायवा है इसकी observation और इसका lens formula method ये बिलकुर आपको solution के साथ में जो हैं तो आप लोग इसी तरीके से कर सकते हैं और ये डिके डाई राउंड ये अभी incomplete है लेकिन ये बात में हम complete करके आपको आपको शायद दिखा सकते लेकिन experiment आपको ये खुद भी कर सकते हैं लेकिन अभी आपके लिए easy है इस तरीके से आपने फीगर बनाने है ये फीगर्स के नाम है आप ये ये डिजर्स है प्रिकोशन से लाजमी इतनी होती है और आप ये इस तरीके से ये आपने अपी हमारा दूसरे experiments experiment 10 भी है बहुत easy है इसको बनाना आप जल से जल इसको बना दे क्योंकि इसके बहुत ज्यादा मार्क्स होते हैं वही सब कुच है methods, results, experiments, apparatus, theory, radius of curvature curvature की है observation है position of mirror, focal length method, calculation formula, everything is very easy, you just have to do hard work this is the figure of last lab, now these are the results and precautions and this is the other experiment of prism so this is the experiment of prism, update us through the observation and this is the figure of prism and now these experiments are finished